नमस्कार, welcome back to our own channel. आप देख रहे हैं डाइटिशियन लक्ष्मी डॉक्टर विनीत और मैं हूं आपकी अपनी dietitian and master of pharmacy Lakshmi Yadav. हमारे इस चैनल पर हम बात करते हैं foods, medicine, product review, dietplan, diseases से रिलेटेड मेडिसिन रिव्यू पर। तो अगर अभी तक आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो kindly subscribe our channel and share with your friends and family. आज हम बात करने जा रहे हैं एक सुपर फूड के बारे में जिसे quinoa कहते हैं। कितने का मार्केट में आता है, क्या इसकी न्यूट्रिशन वैल्यू है, इन सभी के बारे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं। तो बने रहिए हमारे साथ और अगर अभी तक आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो kindly subscribe our channel and share with your friends and family. सबसे पहले देख लेते हैं कि 100 ग्राम quinoa से आपको क्या-क्या मिलता है। अगर बात करें कैलोरीज की तो इससे आपको मिलती हैं एक सौ बारह, one hundred and twelve calories. 100 gram cooked quinoa जो होता है उससे आपको 112 कैलोरीज मिलती हैं। क्विनोआ बनाने के पहले आपको इसे ओवरनाइट रात को सोक करके रखना होता है। बात करें प्रोटीन की तो इसमें प्रोटीन अच्छा मिलता है। 100 ग्राम से आपको 4.4 ग्राम ऑफ प्रोटीन मिलता है। जी हाँ, प्रोटीन का अमाउंट इसमें ज़्यादा है। इसमें फाइबर भी अच्छा मिलता है और कार्बोहाइड्रेट आपको मिलता है 21 ग्राम अराउंड। अगर मैं बात करूं फाइबर की तो इससे आपको फाइबर मिलेगा 1.5 ग्राम फाइबर का। इसमें वाटर कंटेंट ज़्यादा होता है क्योंकि रात भर आप इसे सोक करके रखते हैं तो इसमें वाटर अच्छा होता है। और इसको बनाने का तरीका बहुत ही सिंपल है। जैसे आप उपमा या पुलाव बनाते हैं वैसे ही आप इसे बनाएं। सारा पानी सुबह सुबह छान के निकाल लें और वो छना हुआ पानी भी आप फेंके नहीं, यूज़ करें, आप उसको रख सकते हैं। आपके उपमा या कुछ बनाने के लिए आपको वापस से इसमें पानी डालना पड़ेगा। इसमें पानी बहुत लगता है तो ये आपको याद रखना है कि आपको सोक करके रात को रखना है, वो पानी फेंकना नहीं है। पहले उसको 3-4 बार अच्छे से वॉश कीजिए, फिर पानी में सोक करके रखिए, फिर वो सोक किया हुआ पानी आपको डिस्कार्ड नहीं करना है, उसी पानी को आप यूज़ करें आपकी खिचड़ी या उपमा बनाने के लिए। जैसे आप वेजिटेबल दलिया बनाते हैं, उपमा बनाते हैं, वैसे ही आप इसको बनाएंगे। ढेर सारी चॉप्ड की हुई सब्जियां आप इसमें डालिए, थोड़े से ऑयल में पहले उनको कुक कर लीजिए, उसके बाद आप आपका quinoa उसमें डालिए, सॉल्ट डालिए, ब्लैक पेपर डालिए, ब्लैक सॉल्ट डालिए और फिर आप इसको एंजॉय कीजिए। ये बहुत ही हेल्दी है, weightloss के लिए बहुत अच्छा है। मार्केट में ये 1 केजी का आपको अराउंड 400 रुपीज़ में मिल जाएगा। I hope आप सबको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए, मास्क पहनिए क्योंकि कोविड फिर से आ गया है। नमस्कार।